कि जो आरेक्षण एक जो मसला है पूरे भारत वस्त के अंदर आरेक्षण का मसला एक फैला हुगा है यह आरेक्षण है क्या और यह आरेक्षण क्यों चाहिए देवी सिंग जी आपने बावसाब को बहुत अच्छे धंशे पड़ा है और आप लोगों के मैं बात करते हैं तो पूसर यह आरेक्षण का मुद्ध क्या है इस आरेक्षण को एक सबने एक रूमर फैना बना दिया कि सम्मेधान खत्रे में अगर सम्मेधान खत्रे में रहेगा तो हमारा आरेक्षण चला जाएगा तो क्या बला है आरेक्षण अपने आप में एक सम्मान अवसर की बात है स सम्मान अवस्षर और सम्मान एकवल अपॉर्चनटी सबको मिलना चाहिए और हमारा प्रेशंग ड़क्टर अदितराज़ जी के नेतरे त juvenile में एकवल अपॉर्चनटी को अवेल कराने के लिए इसी लिए संगर्स सेल है और निरंतर कोशिष कर रहे हैं और हर बार, हर साल हम रामलीला मैदान में रेली करते ही ये ऐसा नए कि अब की बार कर रहे हैं उस समान अवस्र कोई कहीं ने कहीं जिंदा रखने के लिए उसको किया जा रहा है अब की बार भी हमारा मुद्दा रेजर्वेशन इंप्राइवेट सेक्टर रीजर्वेशन पर्वोसन कॉंट्रेक्च्वल सिस्टम खतम करवाना और दो कॉंट्रेक्च्वल स्टाफ है उसको रैग्लर करवाना हमारा मुद्धा है और डॉक्टि उदित्राज जी शिरफ मुद्ध उठा सकते हैं लेकिन मुद्धो को असली मुकाम तक पहुचाना तो ज जनता से भी हम अपील किये हैं अभी विन विन डिपार्डमेंट में जाके कर रहे हैं कि भाई मैक्सिमम लोग मैक्सिमम लेवल तक आके इस जन आकरोस के साथ जन संगर्ष को अपनी मांगों को मनवाने के लिए और कोई भी सरकार मेरा ये मानना है कि कोई ना किसी को नुकसान पोचा सकता है और नहीं कोई फायदा दे सकता है फायदा नुकसान जनता के ओपर डिपेंड करता है कि जनता उसका फायदा चाहती है या नुकसान चाहती है इसलिए हम ये चाहते हैं कि reservation is private sector is not an issue for the SCST only उसमें समान अवस्टर की बात है उसमें OBC जनरल का भी कहिन कहीं दावेदारी आता है अगर साड़े 22% 15 और साड़े साथ SCST की बात करते हैं और 27% और हम OBC को भी जोड लेते हैं तो उसके इलावा जितने भी लोग हैं अगर हम government department में अपने परिवार family और अच्छा समय या अच्छा जीवन वैतित कर रहे हैं बच्चों को पड़ा लिखा पा रहे हैं तो इसलिए कर पा रहे हैं कि हमारे पास जो समान opportunity की वज़े से आरक्षन है आरक्षन की वज़े से government guidelines लागू होती है ताकि हमारी service भी safe है हमारे को सरकार के वेजिज के इसाफ से तनखाथ सी मिलती है तो राणा जी अभी जैसे अभी उदीर राज जी ने भी बताया है कि जब उदीर राज जी जब परीसंग चलाते थे इनके साथ में लाखो लाखो पब्लिक हुआ करते थी फिर इंडियन जेस्टिस्ट पाइटी बनाई कुछ पब्लिक का कम हुआ और आज बीजी बी में चले गए हैं तो लोगों का मानना ये है कि जो एक बावा साब को मानने वाले थे जो एक ब्रहमनवाद और एक अम्बेडकरबाद की जो बात आती है जहां अम्बेडकरबाद को लेके जा रहे थे आज वो ब्रहमनवाद के अंदर फस गये हैं ऐसा लोगों का मानना हैं लोगों का ऐसा नहीं है कि लाखो लाखो लोग आज भी डक्टरबदीतराज जी के साथ हैं और देश का कस्मीर से लेके कन्या कुमारी तक गौाटी से लेके गुजरात तक पूरे देश में ऐसी कोई कॉन सीच्वेंसी और कोई ऐसा सेतर नहीं है जहां हमारे जागरुक दलित साती दलित मतलब सातना हो और दूसरा आपका जो मुद्दा है कि डॉक्टर उदितराज जी बीजेपी में चले गए बीजेपी में जाने से डॉक्टर उदितराज जी ने किसी समाज का नुक्सान नहीं किया है बलके समाज को प्रोटेक्ट किया है क्योंकि आज डॉक्टर साब अगर बीजेपी से सांसद है तो कम से कम ये दलित मुद्दे पार्लेमेंट सेशन में मैक्सिमम उठा तो रहे हैं और वो मुद्दे उठा रहे हैं जो वास्तों में आज का सबसे बर्निंग इस्यू है तो डौकर साब ने बीजेपी में जाके कोई ब्रामन वाद क्योंकि हम जिस भारत देश में रहते हैं इसमें तो जातियों का तो संग्ठन है ये है ये जातियां तो चलती रहती हैं लेकिन हम अपने मिश्चन को किस तरह से किस जर्ये से देख रहे हैं अगर बीजेपी में गए डौकर साब तो डौकर साब ने बीजेपी में जाके स्टी एस्सी ओबीसी माइनोर्टी का भी फायदा किया है और इससे किसी को कि घाटा नहुआ क्योंकि आपको बताया कि बाबा साहिब भी जिस कॉंग्रिस से लग बग लग बग नफरत जैसा ही किया करते थे किसी जातिवाद की वज़े से तो बाबा साहिब भी कॉंग्रिस कि वज़े से अगर वो कॉंग्रिस में ना जाते तो उनको सवीदान लिखने का और सवेदान में हमारी मजबूरिया और हमारे उतुन को रखने का मोगा नहां मिलता हूँ सिर्फ रोड्से क्योंकि बोल तो वही सकता है जिसको समयदानिक पावर मिली है जैसे सांसद मिला है या उसको कोई पावर मिली है अगर उनको ये पावर दिया गया और उनको टीम का सदस्य बना गया तो उन्होंने अपनी मन की बात और जो विडम बना थी ना की स्टी स्टी के लिए OBC माइनॉर्टी और दूसरे हिंदुताओं की भी बात करें तो सब को ऐ ऐसा कंस्टीशन दिया है कि जो पूरे वर्ल्ड में ऐसा कंस्टीशन नहीं है तो मेरा ये कहना है कि अगर बाबा साहिब को जाना पड़ा कॉंगरिस में तो दलितों के हित्में गए आज भी बीजेपी में अगर डॉक साब हैं तो स्टी स्टी का कोई बुरा करने के लिए दिमाख में आज भी है कल भी है उनके लिए प्रायटी अंबेटगर वाद है उनके लिए प्रायटी अंबेटगर मिस्थन है कोई किसी तरह की दूसरी टाइप की करांतिया ब्रहानती नहीं फैलाना लेकिन दबे कुछले लोगों को डिप्रेस्ट कम्मेनिटी को ऊपर उठ सब्सक्राइब नहीं देखते हैं जो करना चाहिए उनको सांसद होने के नाथे उनको अंदर वैसा कुछ नहीं है तो मैं यही कहूंगा कि उसमें बीजेपी और या कॉंग्रेस ने या दूसरी पार्टियों ने आजामाद में पार्टियों उसने हमारा क्या बला कर दिया जनता ही अपने आप में हर चीक का निरनायक है अगर जनता चाहेगी तो अच्छा होगा जनता नहीं चाहेगी तो अच्छा कोई चाह के भी नहीं कर पाएगा तो हमें संग्टित होना ही पड़ेगा संग्टित में आना ही पड़ेगा समाद को एक संग्टित में लाना पड़ेगा और एक आवाज बनना पड़ेगा हम ये नहीं कहते कि रेली के माद्दम से कि आप कहीं उगर रूप धान करें और अपनी मांगो का एक मेमोरेंडम तो भार सरकार तक या राज्य सरकार तक पोता है मेरे एक लाश कोश्चन है कि अभी जैसे यूपी के अंदर सरकार चल लए है और वहां से कुछ सवासत जीत का आए चेर्मेन जीत का आए और उन्होंने जब सफ़त ग्रहन समारो चला था उन्होंने बावा साब भीम के नारे लगा दिये तो उन सवासत की बीजी पी के दूश सवासत उन्होंने पिटाई कर दी यह तो देखी इसमें इस मुद्धे पर मेरे को ज्यादा कुछ सवासत जी ने भी बोला था कि जो एक LIC के डुप्ती डारेक्टर है उन्होंने बोला धोल गमार सुध पसुनारी यह सब तारन के अधिकारी और उस सरच्री जो बास्तव है जो के एक डुप्ती डारेक्टर प्रणारी यह सब पीटन के अधिकारी वह तारन के अधिकारी के पड़ा लिखा एक वेक्ति इस तरीके की बात करता है तो उनकी मांसिक जो इस्तिति है वो क्या कहती है देखिए इस बाहर देश्म से बड़ी बुराई यही जाद्मी तो के फुकड़ों में बता हुआ है औ और यहां आदमी किसी जी तरह का जात्ती जात्पात खेलाने से नहों अधिकारी समझभा रहा है वो अधिकारी भी बुरत जड़ने से कर रहा है लेकिन हम एकी बात लिखाते हैं कि अगर उसने बोला कि ताड़न के अधिकारी पीतन के अधिकारी तो हमारा यह कहना है कि बीड में आके भी कहेगा, तो इसलिए हमें अपने बाबा साहिब के सिद्दान्त के साथ हमें इख़टा होने की दरूरत है, संक्तित होके हम अपने आपको श्यो कर सकते हैं कि हम किसी की बुरे में नहीं हैं, हम सिरफ अपने अपने अदिकार चाहिए और अदिकारों की रच् हम भी देश के लिए सेवा करते हैं और देश के लिए सेवा करते हैं तो ऐसे अब सब्दों को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और करना बंद भी हो जाएगा लेकिन उसके लिए फिर वही बात है कि एकता होना चाहिए और एकता सब कुछ बंद कर देगा देरे देरे उस आदमी को भी ये निंदन ये है कि अगर उस अदिकारी ने पड़े लिखे हैं वो अगर तो उन्होंने अगर ऐसा सब दिश्तेमाल किया है तो वो अपने आप में निंदन ये है और परिशंग ऐसे व्यक्तितों को जिसने भी बाबा साहिब के मिस्तल और समाज के लिए गलत बोला उस देवी सिंग राना जी जिन्होंने बाबा साहब को पड़ा और बावसाब को विस्तार से बताया कि Sबी को संग्थन डैने की जोड़त जासे मधि मकखी का भी है कि रहा कि इसे ज ही मकामपर बैठी रहती है और अपना काम कर के का आती है फिर वहीं अपने घर के अंदर चली जाती है इन सब बातों को लेके बही बात निकलती है अगर बाबा साथ के मिशन को आगे बढ़ाना है और बाबा साथ की बात को आगे बढ़ाना है तो संगठन बनाना बहुत जरूरी है संगठीत रहना बहुत जरूरी है